हेलो एवरीवन, इस video में हम देखेंगे kvs का maths का सब्जेक्टिव पार्ट देखेंगे पीजीटी के लिए। मैंने ऑलरेडी एक video बना दिया है जो 81 से लेकर 100 तक क्वेश्चन कवर करता है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस video में हम 101 से लेकर 120 तक क्वेश्चन करेंगे। Equation of the circle with centre on y axis and passing through the origin and point two three is. तो हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। हम सबसे पहले जो ट्रेडिशनल तरीका होता है उससे हम ट्राई करते हैं, जनरली जो करते हैं वो कि इक्वेशन ऑफ सर्कल क्या होता है, सेंटर एच के हम लेते हैं और उसका इक्वेशन होता है x minus h square plus y minus k square is equal to r square. अब वो पास इस सेंटर उसका कहाँ है, वाई एक्सिस पे है, तो हम उसे जीरो के सेंटर ले लेते हैं और उसे फिर से रीराइट कर लेते हैं। X minus zero square plus y minus k whole square is equal to r square. तो हम इसे फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें कुछ इस तरह से मिल जाएगा x square plus y square minus two k y plus k square is equal to r square. अब हमें बोला गया है कि वो पासिस थ्रू ओरिजिन होता है और पॉइंट टू थ्री, तो वन बाय वन हम दोनों ही पॉइंट लेते हैं कि अगर ओरिजिन से पास होता तो हमें रिलेशन मिलता है एक्स और वाई दोनों ही जीरो रख देंगे तो k square is equal to r square मिलेगा। ओके, और उसके बाद अगर हम पॉइंट टू थ्री लेते हैं तो पॉइंट टू थ्री पुट करने पर हमें मिलेगा कि के की value thirteen by six after solve करने के बाद। तो इन दोनों से हमें पता चला के स्क्वायर और आर स्क्वायर सेम ही है, तो यहाँ पे हम ये इक्वेशन कैंसिल कर देंगे और के की वैल्यू हम कहाँ पे रख देंगे थर्टीन बाई सिक्स यहाँ पे। ओके, तो के की वैल्यू अगर थर्टीन बाई सिक्स आप रखोगे यहाँ पे तो बाजू में टू है, टू थ्री ज़ा कट हो जाएगा और थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ, तो हमारा आंसर हो जाएगा three x square plus three y square minus thirteen y which is option A. अब ये तो एक तरीका हुआ, दूसरा तरीका ये कि ये इक्वेशन ही है ना जो पास होता था दो पॉइंट से, एक ओरिजिन और टू थ्री से, तो हम दोनों ही पॉइंट अंदर पुट कर सकते हैं, पर ओरिजिन पुट करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि एक्स और वाई दोनों ही जीरो रखें तो सारे ही equation zero is equal to zero देंगे, which is not right. But अगर पॉइंट टू थ्री रखोगे ना तो हमें सिर्फ पहला ही आंसर देगा, थ्री और टू का square four plus three and three का square nine minus three into three, तो ये थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ये ट्वेंटी सेवन माइनस थर्टी नाइन, तो ये thirty nine minus thirty nine हो जाएगा ज़ीरो। तो ये एक ही इक्वेशन में देगा, बाकी सब में ज़ीरो नहीं देगा। ओके, तो हम इस तरह से भी सोच सकते थे, अगर डायरेक्ट ही वैल्यू पुट करते तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, mod x minus two greater than six then. Okay, तो मॉड की डेफिनेशन यहाँ पे यूज़ की गई कि x minus two greater than six और x minus two minus six हम लिख सकते हैं, तो x greater than eight and x less than minus four होगा, तो इसकी वजह से ये तो एट ओपन इंटरवल हो जाएगा इनफाइनाइट और minus infinity to minus four हो जाएगा, तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन टू।
Question number 103. Okay, it's a temperature kept between 15 Celsius and 55 Celsius. What is the range of temperature in degree Fahrenheit of the conversion formula F is equal to 9 by 5 C plus 32? तो हमें जो फ़ारेनहाइट का जो, सॉरी, सेल्सियस का जो टेम्परेचर दिया है वो 50 और 55 के बीच में, तो हम उसी को ले लेते हैं 50 less than C less than 55। अब मैं उसे इसी तरह से कन्वर्ट करने की कोशिश करता हूँ, ये इक्वेशन बना रहा हूँ। तो सी के साइड में नाइन बाई फाइव मल्टीप्लाई है तो मैं नाइन बाई फाइव मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो उसे हम सॉल्व करेंगे तो फाइव टेन ज़ा और यहाँ पे 90 less than nine by five C plus ninety nine हो जाएगा और प्लस थर्टी टू है तो मैं प्लस थर्टी टू करता हूँ, तो 90 plus thirty two nine by five C plus thirty two ninety nine plus thirty two, तो 90 प्लस थर्टी टू कितना हो जाएगा वन, वन टू टू, नीचे ये इसकी जगह पे क्या आ जाएगा एफ आ जाएगा और less than ninety two sorry ninety nine plus thirty two it's one thirty one, तो हमारा आंसर आ जाएगा option first. Question number 104, three balls are drawn from the bag containing 3 red, 5 white and 2 yellow balls. Okay, total हमारे पास 3 और 5 8 और 2 10 बॉल्स है और उसमें से नंबर ऑफ वेज फाइंड करने में 10 can be done if at least 2 red है। ओके, तो हमें इस तरह से कुछ बॉल दिए हो, 3 रेड है, 5 वाइट है और 2 येलो है। अब यहाँ पे एटलीस्ट 2 रेड का है, यानी कि 2 केसेस बनते हैं कि कम से कम 2 तो होने ही चाहिए, 2 से ज़्यादा होंगे तो चलेंगे। 3 बॉल्स हमें लेने, उसमें से 2 केस बनते हैं यहाँ पे कि 2 तो रेड चल हो चाहिए ही चाहिए कम से कम, उससे ज़्यादा होगा चलेगा। तो 2 केसेस ये बनेंगे कि या तो तीनों ही रेड हो या तो 2 रेड हो और वाइट और येलो में से कोई एक हो। तो पहला केस कैसा बनता है कि 3 रेड बॉल में से थ्री सी टू बनेगा एंड दूसरा बाकी जो बचे 7 बॉल में से कोई भी एक बॉल होगा। ये पहला केस है। प्लस सेकंड केस कौन सा होगा कि तीनों के तीनों ही रेड हो तो थ्री सी थ्री। तो थ्री सी टू क्या हो जाएगा, 3 factorial divided by 2 factorial into 1 factorial, seven C one seven हो जाएगा प्लस थ्री सी थ्री वन हो जाएगा। तो थ्री सी टू की वैल्यू जब हम सॉल्व करेंगे 21 मिलेगी, इसके साथ मल्टीप्लाई करके 21 प्लस 1 22 हो जाएगा, which is our fourth option is answer. Question number 105, number of ways in which a team of 11 players can be selected from 20 players, always including one of them and ex-, excluding 3 of them. अब देखो 20 प्लेयर्स है टोटल और उसमें से 11 प्लेयर सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे बोला क्या है, एक को हमेशा इंक्लूड करना है, तो हमारे पास कितने हो जाएंगे 19, और एक तो हमेशा इंक्लूड रहेगा तो ये 10 प्लेयर का सिलेक्शन करना है। उसके बाद आगे बोल रहा है कि 3 को कभी नहीं लेना है, एक्सक्लूड कर देना है, तो 3 यहाँ 19 में से माइनस करो और यहाँ पे क्या हो जाएगा सिर्फ 10 ही रहेंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा सिक्सटीन सी टेन। तो हमारा आंसर होगा सिक्सटीन सी टेन। इसको देखने का दूसरा पर्सपेक्टिव ये है, अगर कभी भी टोटल प्लेयर दिए हो और उसमें इंक्लूडिंग और एक्सक्लूडिंग है, सारे ही माइनस कर दो उसमें से, 3 और 1 4, तो 16 आ जाएगा, और इंक्लूडिंग वाला जो प्लेयर लेने हैं उसमें से माइनस कर दो। यही है, बस इसको देखने का दूसरा पर्सपेक्टिव है, आप ऐसे भी सोच सकते हो। ऑप्शन 3 आंसर होगा।
Question number one zero four, number of different four digit that can be form with the digit three four six eight and each digit only once use. Okay, चार नंबर दिए हुए, एक ही बार यूज़ करना है उसको। तो पहला नंबर होगा उसे हम चार बार यूज़ करेंगे, बाकी तीन बचे उसमें से तीन बार, बाकी दो बचे उसे दो प्लेसेस, और लास्ट बचेगा उससे एक। ओके, ये बेसिक क्वेश्चन है। तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर हमारा आंसर होगा। Question number one zero seven, in matrix A is equal to four by four हमें मैट्रिक्स दिया हुआ है, then the rank of the matrix A minus I कितना होगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो देखो रैंक फाइंड करने की टोटल तीन मेथड है, एक माइनर मेथड जिसे कहते हैं, दूसरा एक्लॉन फॉर्म जो हम इस क्वेश्चन में यूज़ करेंगे, तीसरा नॉर्मल फॉर्म। माइनर मेथड में क्या होता है, डिटर्मिनेंट जब नॉट इक्वल टू जीरो होता है तो वो हमारा रैंक होता है। फॉर एग्जांपल थ्री बाई थ्री मान लो कोई मैट्रिक्स है, अगर उसका डिटर्मिनेंट जीरो आया तो वो उसका रैंक नहीं है। अगर उसी का ही टू बाई टू अगर नॉट इक्वल टू जीरो आता है तो उसका रैंक हो जाएगा टू। उसे माइनर मेथड कहते हैं, डिटर्मिनेंट से चेक करना। एक्लॉन फॉर्म जो हम यहाँ पे करेंगे, नॉर्मल का मतलब होता है कि किसी भी मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर दो तो वो उसका रैंक हो जाता है। ठीक है, तो एक्लॉन फॉर्म में हम यहाँ पे क्या करेंगे कि उस मैट्रिक्स को अपर या लोअर ट्रायंगुलर में कन्वर्ट करेंगे और जहाँ भी non non zero number of rows बचेगी उसे हम रैंक दे देंगे। तो देखो करते हैं, पहले ए माइनस आई का फॉर्मूला लिख लेते हैं, यहाँ पे इस तरह से मैं लिख लेता हूँ। ओके, तो टू माइनस वन क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। और अगर इन आर थ्री और आर फोर को अगर एक्सचेंज कर दो रो को तो मेरे पास यहाँ पे ये बच जाएगा। तो, तो ये इसी तरह से अपर और लोअर ट्रायंगुलर में सेट हो जाता है। तो यहाँ पे देखो number of non zero rows कितनी है, तीन है, तो हमारा रैंक होगा थ्री। इसे एक्लॉन फॉर्म कहते हैं, जो सबसे ज़्यादा हम यही यूज़ करते हैं। Question number one zero eight, if A is equal to two minus five five zero three minus one zero minus one three, then the eigen value of matrix A is. Eigen value का मतलब होता है लैम्बडा। ओके, तो आइगन वैल्यू के लिए हमारे पास फॉर्मूला है ए माइनस लैम्बडा आई, हमें यहाँ पे लैम्बडा की वैल्यू निकालनी होती है। तो two minus five five zero three minus one zero minus one three minus three by three का आइडेंटिटी मैट्रिक्स वो हो गया लैम्बडा यहाँ पे और लैम्बडा। तो हम यहाँ पे उसे सॉल्व करते जाते हैं, तो हम इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे। तो two minus lambda three minus lambda का होल स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा, प्लस फाइव माइनस यहाँ पे फाइव प्लस हो जाएगा और बाद में ज़ीरो हो जाएगा, और सेम चीज़ यहाँ पे लास्ट में होगी, फाइव के साइड में ज़ीरो आ जाएगा। तो इसे आगे हम सॉल्व करते जाएंगे, थ्री माइनस लैम्बडा का whole square nine minus six lambda plus lambda square minus one. तो फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें मिलेगा two minus lambda lambda square minus six lambda plus eight. तो इसका हम फैक्टराइजेशन निकालेंगे तो हमें मिलेगा lambda minus four lambda minus two, और यहाँ पे टू माइनस लैम्बडा तो था ही। तो लैम्बडा की मुझे दो वैल्यू मिलती है, एक फोर और दो दो बार मिलती है, तो हम यहाँ पे सेट में सिर्फ एक ही लिखेंगे उसको। तो यहाँ पे आंसर होगा हमारा two and four, option number three.
Question number one zero nine, characteristic polynomial of matrix A, ये प्रीवियस क्वेश्चन ही है, उसी से रिलेटेड है। कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल यानी कि इक्वेशन लैम्बडा में लिखना है, और अगर लैम्बडा की वैल्यू आ जाए तो उसे आइगन वैल्यू कहते हैं। तो वही चीज़ हम करेंगे जहाँ पे करी थी वहाँ पे, ये minus lambda identity matrix I three हो जाएगा और इसे हम सॉल्व करेंगे one minus lambda minus one की तरह। तो इस डिटर्मिनेंट की अगर वैल्यू निकालेंगे तो कुछ इस तरह से निकलेगी, यहाँ मल्टीप्लाई होके ये, फिर ये वहाँ मल्टीप्लाई होके पूरा हो जाएगा। और अगर फर्दर सिंप्लीफाई करते जाए तो one minus two lambda plus lambda square minus one plus lambda plus lambda, तो उसे हम सॉल्व करेंगे जैसे जैसे आगे करते जाएंगे तो हमारे पास एंड में ये बचेगा minus two lambda plus two lambda cancel हो जाएगा और minus lambda cube plus three lambda square बचेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा हो जाएगा, अगर रिवर्स साइन में तो ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, lambda cube minus three lambda square. Question number one one zero, यहाँ पे हमें दिया हुआ है sigma F I X I minus X bar whole square is equal to one zero zero five zero and N is equal to fifty, then the variance is. अब देखो वेरिएंस का एक सीधा फॉर्मूला, इसकी तो हमें ज़रूरत ही नहीं थी। ओके, ये क्वेश्चन इसी तरह से होगा कि वेरिएंस का जो फॉर्मूला है वो इस तरह से है, variance is equal to sigma F I X I minus X bar whole square and divided by N, या तो सिग्मा एफ आई है, दोनों में से कोई भी लिख सकते हो आप। तो one zero zero five zero and N is equal to fifty, इसे ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल करेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा two zero one, option fourth. In the class test in mathematics, 7 students obtained 10, 45, 35, 43, 25, 46 and 15 marks. The mean deviation from the median is. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, मीडियन हम फाइंड कर लेते हैं, उसके बाद मीन डेविएशन की बात करेंगे। ओके, क्योंकि मीडियन के ऊपर हमें निकालना है इसलिए। तो अगर इस तरह से सीक्वेंस दिया हुआ हो तो हम उसके मीडियन दो केस बनते हैं हमारे, कि सबसे पहले तो इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दो, जो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लिख दिया है। हमारे पास दो फॉर्मूला कि n is equal to odd हो तो n plus one by two term होता है, और अगर n इवन हो तो median n by two plus n plus one by two divided by two term होता है। तो यहाँ पे हम देखते हैं हमारा n आ, क्या है, one two three four five six seven, odd है यानी ये फॉर्मूला बनेगा। ओके, तो सेवन प्लस वन एट हो जाएगा, eight by two fourth term होगा, तो हमारा टर्म होगा थर्टी फाइव जो है वो मीडियन होगा। अब फॉर्मूला क्या है आगे कि मीन डेविएशन का फॉर्मूला क्या है मीडियन के लिए, sigma X I minus M, हमारा एम क्या है बाय द वे थर्टी फाइव आया, डिवाइडेड बाय एन यानी कि जो टोटल नंबर है। ओके, तो आगे देखते हैं कि इसको हम कैसे लिखेंगे आगे। तो एक्स आई माइनस थर्टी फाइव है तो थर्टी फाइव में से इन सब का डिफरेंस निकालो, और मॉड है इसलिए पॉजिटिव आएगा। थर्टी फाइव में से टेन जाएगा तो ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव में से फिफ्टीन जाएगा तो ट्वेंटी, थर्टी फाइव में से ट्वेंटी फाइव जाएगा तो टेन, उसके बाद यहाँ पे थर्टी फाइव में से थर्टी फाइव जीरो पर वो मैंने लिखा नहीं है, फोर्टी थ्री में से थर्टी फाइव जाएगा तो एट, थर्टी फाइव में से टेन जाएगा, फोर्टी फाइव जाएगा तो टेन, एंड थर्टी फाइव में से फोर्टी सिक्स जाएगा तो इलेवन, और नीचे सेवन। सबका एडिशन करेंगे तो ऊपर 84 आएगा और नीचे सेवन है तो ट्वेल्व सेवन ज़ा एटी फोर। तो हमारा mean deviation from the median is answer is twelve. Sum of two non zero numbers is six, then the minimum value of sum of the reciprocal is. Okay, तो सबसे पहले आपको मिनिमम और मैक्सिमम के लिए दो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि local maxima is equal to if f double dash x in दो बार डिफरेंशिएशन लेस देन जीरो होता है और मिनिमम के लिए ग्रेटर देन जीरो होता है। ओके, तो हम इसे लिख लेते हैं कि दो नॉन जीरो नंबर है उसका एडिशन कितना है सिक्स, यानी y is equal to six minus x भी लिख सकता हूँ मैं, दो नंबर x और y ले लेता हूँ। हमें उसका रेसिप्रोकल का सम निकालना है one upon x plus one upon y. तो हम फर्दर सिंप्लीफाई करते जाते हैं तो x plus y divided by x y, तो x प्लस वाई का एडिशन हमें दिया हुआ है six, six by x y और y की जगह पे मैं लिख लेता हूँ सिक्स माइनस एक्स। अब देखो ये फंक्शन की मिनिमम वैल्यू निकालने को बोला है, तो नीचे जो डिनोमिनेटर है अगर उसकी मैक्सिमम वैल्यू मिल जाएगी तो इस पूरे की हमें क्या मिल जाएगी, मिनिमम वैल्यू मिल जाएगी। तो ये जो नीचे जो फंक्शन है उसकी मैं मैक्सिमम वैल्यू निकालने की कोशिश करता हूँ, तो ये जो डिनोमिनेटर में हो तो six x minus x square हो जाएगा। ओके, तो मैं इसका डिफ्रेंशिएशन निकालता हूँ। ओके, तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा और माइनस टू एक्स हो जाएगा। तो यहाँ से हमें क्रिटिकल पॉइंट मिल जाएगा two x is equal to six, x is equal to three. अब हम चेक करते हैं मैक्सिमम है भी या नहीं। इसका डबल डैश एक्स डिफ्रेंशिएशन करो, d square by d x square, तो ये माइनस टू हो जाएगा। ओके, तो माइनस टू हो जाएगा which is less than zero, जो पहली कंडीशन है, यानी कि नीचे वाला फंक्शन मैक्सिमम है तो पूरा ये क्या हो जाएगा, मिनिमम हो जाएगा। और कौन से क्रिटिकल पॉइंट पे, थ्री पे। तो x is equal to क्या है हमें थ्री, तो y is equal to यहाँ पे थ्री रख देंगे, six minus three is equal to three. तो x और y दोनों की वैल्यू हमें थ्री मिल गई और मैं यहाँ पे रख देता हूँ तो सिक्स बाय और नीचे थ्री इंटू थ्री, तो सिक्स यहाँ पे थ्री टू ज़ा कट हो जाएगा और टू बाय थ्री, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा टू बाय थ्री। एक तरीका तो ये है, दूसरा एक और तरीका है कि हम जानते हैं ऑलरेडी कि एरिथमेटिक मीन दो रियल नंबर का क्या होता है x plus y by two, geometric mean क्या होता है under root x y, and harmonic mean क्या होता है two by under root one upon one upon x plus one upon y. जितने भी नंबर होता है उनका रेसिप्रोकल नीचे एडिशन में होता है, जितने नंबर होते हैं वो ऊपर होता है। ओके, तो इसका रिलेशन अगर हम देखा जाए तो इस तरह से हम जानते हैं कि harmonic mean less than equal to geometric mean less than equal to arithmetic mean. तो यहाँ पे यही रिलेशन बन जाएगा ऊपर वाले नंबर से two by divided by one upon x plus one upon y less than equal to under root x y less than equal to x plus y by two. अब मुझे ये वैल्यू चाहिए ना, तो मैं इसको इसके साथ कंपेयर करता हूँ कि two by one one upon x plus one upon y less than equal to x plus y six है, सिक्स बाई टू कितना हो जाएगा थ्री। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा one upon x plus one upon y Less than और इक्वल टू, सॉरी फिर से लिख देता हूँ, one upon y greater than equal to two by three. Okay, तो हमें यही चाहिए था। ओके, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, two by three. Minimum value कितनी हो जाएगी, two by three, one upon reciprocal के हिसाब से। ओके, तो इस तरह से भी हम यहाँ पे सोच सकते हैं। Question number 113, the solution of tangent to the curve y is equal to x plus sin x cos x at x is equal to pi by two. अब देखो यहाँ पे हमें सॉल्यूशन लेने को कहा गया है, तो x is equal to pi by two दिया हुआ है, तो हमें यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, y minus y one is equal to m x minus x one, slope के साथ निकालने हैं। तो हम x is equal to pi by two, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको साइन टू एक्स में कन्वर्ट कर देता हूँ। Y is equal to x plus two by two ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, तो साइन टू एक्स बाई क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। अब मैं x is equal to pi by two यहाँ पे रख देता हूँ तो मुझे y की वैल्यू मिल जाएगी। तो y is x is equal to pi by two रखेंगे तो y मुझे पाई बाई टू मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर पाई बाई टू में रखूँगा टू टू कैंसिल हो जाएगा और sin sine pi is equal to zero. तो मुझे एक्स वन और वाई वन मिल गया जो मुझे इक्वेशन में पुट करना है। अब मेरे पास स्लोप नहीं है, यानी कि हम इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वो मिल जाएगा। तो d y by d x, x का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा, साइन टू एक्स का cos two x into two divided by two, two two cancel हो जाएगा, तो d y by d x is equal to one plus cos two x. अब यहाँ पे आगे वैल्यू हम रखेंगे कि x की जगह पे हमें क्या रखेंगे, पाई बाई टू। ओके, तो x की जगह पे मैं पाई बाई टू रखूँगा तो कॉस पाई माइनस वन होता है, तो one minus one d y by d x क्या हो जाएगा, जीरो, यानी स्लोप हमें ज़ीरो मिला। तो मैं यहाँ पे इस इक्वेशन में सारी चीज़ें रख देता हूँ। वाई वन हमने यहाँ पे ऑब्टेन किया था पाई बाई टू, अब स्लोप पूरा ज़ीरो हो जाएगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो y minus pi by two is equal to zero, तो y is equal to pi by two. तो यहाँ पे आंसर होगा हमारा option three. Question number 114, the diameter of a circle is increasing at the rate of 1 centimeter per second. When its radius is pi, then the rate of increase of its area is. Okay, तो यहाँ पे हमें डिफरेंशिएशन करना है। ऑलरेडी हमें डायमीटर का दे दिया है, तो यहाँ पे डायमीटर का डिफरेंशिएशन कितना दिया हुआ है, 1 सेंटीमीटर पर सेकंड। सर्कल का एरिया हमारा होता है ए पाई आर स्क्वायर। अब सब कुछ हमें डायमीटर में दिया हुआ है, तो मैं एरिया ऑफ सर्कल का भी हम डिफरेंशिएशन निकालेंगे। पाई आर को हम डी बाई टू में कन्वर्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा टू डी, नीचे टू का स्क्वायर फोर और d d by d t, जो ऑलरेडी हमें वन दिया हुआ है। उसके बाद डी इज इक्वल टू क्या होता है, ट्वाइस देन रेडियस। ओके, तो ये फोर कट हो जाएगा इसके साथ। तो आर की जगह पे पाई हमें ऑलरेडी दिया हुआ है, रेडियस लेना है, तो पाई इंटू पाई क्या हो जाएगा, पाई स्क्वायर। तो rate of increase in its area is answer is pi square. Question number 115, the approximate value of 33 raise to one by five is. Okay, तो सबसे पहले यहाँ पे y is equal to हम एफ ऑफ एक्स अज्यूम कर लेते हैं, x raise to one by five, और उसका डिफ्रेंशिएशन भी हम निकाल देते हैं क्योंकि आगे हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। तो d y by d x one by five x raise to one by five minus one, उसे सॉल्व करेंगे तो हमें d y by d x is equal to one by five into one upon x raise to four by five होगा।
ओके, तो आगे हम देख लेते हैं कि अगर 33 है तो उसे हम डिवाइड कर लेते हैं कि x को हम 32 ले लेते हैं और डेल्टा x यानी कि dx जो होता है उसे 1 ले लेते हैं। 33 को हम 32 प्लस 1 में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो अगर मैं x 32 लूँगा, ओके, जस्ट सपोज यहाँ पे ये फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे, x 32 लूँगा तो y कितना मिलेगा मुझे, 32 raise to one by five और two raise to five one by five. तो मुझे x 32 लेने पर y कितना मिलेगा, 2 मिलेगा। अब डेल्टा y ही dy होता है एक्चुअली, ओके, और डेल्टा x dx होता है। 32 प्लस 1 33, हमें इसकी वैल्यू निकालनी है क्योंकि हमें 33 raise to one by five की वैल्यू निकालनी है। अब अगर जैसे ही यहाँ पे y की वैल्यू मुझे 2 मिल गई, अब मेरे पास वैल्यू है dy by D x की, ओके, तो x मैं उसमें पुट कर देता हूँ कि मुझे x कितना मिला लेना था, मुझे 32, यानी कि अभी हाँ, two raise to four by five into five हो जाएगा, कैंसिल, तो टू रेस टू फोर कितना हो जाएगा, 16, तो सिक्सटीन फाइव ज़ा वन अपॉन एटी। तो मुझे d y by d x, x is equal to thirty two लेने पे कितना मिलता है, वन बाई एटी। तो मैं इसको d y by d x में कन्वर्ट करता हूँ, d y by d x into d x, यहाँ पे मैं ऊपर नीचे लिख देता हूँ। तो d y by d x की वैल्यू मैं वन बाई एटी ऑलरेडी लेके आया हूँ और डी एक्स की वैल्यू यानी कि डेल्टा एक्स की वैल्यू कितनी होती है, 1, वो हमने स्टार्टिंग से अज्यूम किया था। तो यहाँ पे क्या आएगा, two plus one by eighty is equal to F thirty three. तो वन बाई एटी की वैल्यू क्या आएगी, zero point zero one two five. अब यहाँ पे ये जो वैल्यू है उसके हिसाब से प्लस करेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, two point zero one two five. अब वन बाई एटी उसको आप दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हो। 8 को आप two raise to cube into ten लिख सकते थे। अब टू रेस टू क्यूब को ज़ीरो लाने के मैं फाइव क्यूब ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, ओके। तो फाइव क्यूब कितना होता है, वन ट्वेंटी फाइव, और नीचे चार ज़ीरो हो जाएंगे, ओके, तो zero point zero one two five हो जाएगा। तो इस तरह से आप वन बाई एटी करने की जगह पे ये कर सकते हो, जो टेंथ में कॉन्सेप्ट आता है वही। तो two plus zero point two point zero one two five answer होगा, option fourth. Question number one one six, two raise to three n minus one n belongs to N is divisible by. तो इसमें तो सीधा एन बिलोंग्स टू एन करता है, तो एन इज इक्वल टू वन रख दो, तो two raise to three minus one which is seven होगा, एट माइनस वन, तो हमारा आंसर क्या होगा, सेवन से डिविजिबल हो जाएगा। आप n is equal to two लेके चेक भी कर सकते हो, वो सेवन से ही डिविजिबल होगा क्योंकि उसी का आगे बढ़ता जाएगा। Seema has two coin which appear identical in her purse. She knows that one is fair and other is two-headed. She taken out one and toss it gets head. Uh, she probably find that coin was fair is. अब उसके पास दो कॉइन है, एक फेयर है यानी कि एक उसके हेड है और टेल है, और दूसरा कॉइन है वो इस तरह से है कि दोनों तरफ ही हेड है। तो उसके पास प्रोबेबिलिटी कौन सी होगी फेयर आने के लिए। तो इसमें बेस थ्योरम का यूज़ किया गया है, ओके। तो हम पहला इवेंट ले लेते हैं ई वन कि कोई कॉइन फेयर है उसके लिए, और ई टू इवेंट ले लेते हैं कि जो टू हेडेड कॉइन है वो, और एच हम ले लेते हैं कि टॉस कॉइन गेट्स हेड, यानी उसे जो चाहिए वो।
ओके, यहाँ पे जो क्योंकि उसने टॉस किया उसके बाद उसे हेड मिलता है, तो H is equal to toss coin gets head. अब हमें और भी चीज़ें निकालनी है क्योंकि बेस थ्योरम के फॉर्मूले के हिसाब से पी ऑफ ई वन हमें निकालना पड़ेगा, probability of E one event. Okay, तो पहला क्या था, कॉइन इज फेयर, तो दो कॉइन थे उसमें से एक कॉइन फेयर था, तो उसका आंसर कितना आएगा वन बाय टू। और उसी तरह से probability of E two is also one by two आएगा क्योंकि उसके पास दो, दो हेडेड वाला एक ही कॉइन है, टोटल दो थे तो वन बाय टू। अब यहाँ पे ये है कि एच बाई ई वन का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे एच दिया हुआ है tossed coin gets head. Okay, तो अगर वो फेयर कॉइन निकालती है पहला तो उसमें हेड और टेल होता है, ठीक है, तो हेड मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी उसमें वन बाई टू हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे क्या है, हाँ, एक हेड और एक टेल है, तो हेड मिलने कितने हो जाएगी वन बाई टू। अब probability of H by E two is equal to one, ये कैसे, उसके बाद दो हेडेड कॉइन है और उसमें उसको हेड चाहिए, तो जितनी भी बार उछाले उसमें हेड ही आएगा, टेल आएगा ही नहीं, इसलिए ये पॉसिबल इवेंट है, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। तो हम बेस थ्योरम का फॉर्मूला लिख देते हैं, तो इस तरह से हमें होगा E one by H E one H by E one, और उसी तरह से हम पूरी सारी वैल्यू इसमें पुट कर देंगे। तो अगर इस सारी वैल्यू को पुट करेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे तो एंड में हमें आंसर मिलेगा वन बाय थ्री, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। कैलकुलेशन में मैं टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, वो आप कर सकते हो। Question number one one eight, the probability that person is not a swimmer is zero point three, then the probability of that out of five person of four is swimmer is. Okay, तो ये जो फॉर्मूला है वो जो बाइनोमियल थ्योरम है उसके प्रोबेबिलिटी में यूज़ करने से होता है। P of X R is equal to N C R P raise to R Q raise to N minus R. अब नॉट अ स्विमर है तो वो इवेंट हो जाए हमारे यहाँ पे क्यू हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री, तो स्विमर क्या हो जाएगा यानी कि पी हम लेंगे तो वन में से ज़ीरो पॉइंट थ्री जाएगा zero point seven. Five out of, out of five four person है यहाँ पे, तो एन हमारा हो जाएगा फाइव और आर हो जाएगा हमारा फोर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा five C four P zero point seven raise to R and zero point three raise to N minus R यानी कि वन। तो हमारा आंसर होगा option number four, five C four point seven raise to four and point three. Question number one one nine. There are two events such that P of A is equal to 0.25, P of B is equal to 0.50. The probability of both happening is 0.14. The probability of that both A and B are not happening. Okay, तो हमें जो जो चीज़ें दी हुई है उसको हम इस फॉर्मूले के हिसाब से लिख देते हैं कि P of A हमें 0.25 दिया हुआ है, P of B हमें 0.50 दिया हुआ है, P of A union B okay वो हमें नहीं दिया हुआ है, पर दोनों की हैपनिंग की प्रोबेबिलिटी दी हुई है वो है 0.14। अब यहाँ पे दोनों की होने की प्रोबेबिलिटी दी हुई है। ओके, ये टुगेदर होने की हैपनिंग दी हुई है, 0.14 है, पर यहाँ पे दोनों हो सकते हैं, उसकी क्या होगी हम निकाल लेते हैं। ओके, फिर हम देखते हैं हमें पूछा क्या है। तो 0.25 प्लस 0.50 विच इज़ 0.75 माइनस 0.14 इस तरफ आ जाएगा, तो 0.75 में से 14 जाएंगे तो 5 में से 4 जाएगा 0.61। तो P of A union B हमें कितना मिला 0.61। तो अब हमें पूछा था कि नॉट हैपनिंग के लिए, तो नॉट हैपनिंग के लिए क्या होगा, P of A dash intersection B dash is equal to 1 minus P of A union B, जो हमें यहाँ पे वैल्यू लेके आए। तो 1 में से अगर 0.61 जाएगा, जो हमसे पूछा गया है कि A and B are not happening, तो 0.39 which is our answer. Question number 120 देखते हैं। The value of tan inverse cos x divided by 1 minus sine x is. अब यहाँ पे मैं इन सभी फॉर्मूले को एक्स बाई टू में कन्वर्ट करने की कोशिश करता हूँ। तो हम कॉस एक्स को कैसे लिख सकते हैं, cos square x by two minus sine square x by two. नीचे जो 1 है उसे हम लिख सकते हैं cos square x by two plus sine square x by two minus sine x को हम लिख सकते हैं two sine x by two cos x by two. Okay, तो ये जो पूरा फॉर्म है a square minus b square है, तो a minus b a plus b हो जाएगा, और नीचे जो है पूरा a square plus b square minus two a b, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। उससे होगा ये कि ये एक पावर और एक पावर कट हो जाएगी, तो मेरे पास क्या होगा cos x by two plus sine x by two बचेगा और नीचे cos x by two minus sine x by two. तो पूरे ही इक्वेशन में अंदर अगर हम सबको कॉस एक्स बाई टू से डिवाइड कर दें तो अंदर हो जाएगा 1 plus tan x by two divided by 1 minus tan x by two. अब अभी भी यहाँ पे आंसर यहाँ देख के हमें अंदाज़ा आ जाएगा कि ये टेन का फॉर्मूला बनने जा रहा है कि 1 को हम टेन पाई बाई फोर लिख सकते हैं। ओके, तो tan pi by four plus tan pi by four one होता है और tan x by two tan pi by four minus tan pi by four tan x by two, तो ये क्या बन जाएगा tan inverse tan pi by four plus x by two का फॉर्मूला बन जाएगा। तो tan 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 inverse cancel हो जाएगा, तो हमारे पास सिर्फ क्या बचेगा pi by four plus x by two, which is option third is our answer. Okay, तो यहाँ पे मैंने 101 से लेके 120 तक क्वेश्चन करवाए। नेक्स्ट वीडियो 121 से लेके 140 तक हम करेंगे, 2020 क्वेश्चन के यहाँ पे सारे वीडियो बनेंगे। सो सी यू सून।